आपके सामने इसे हिस पर आपको बता देखीं कावड लेकर जा रहे थे कावडिया गाडी में हाई टेंशन तार देखीं है उपर से जा रहा है और इसी बीच में ये गाड्य चपेट में आती है जिस्से जो कावडिये हैं वो जुलस जाते हैं उनको अस्पिताल में भरती कराय गया है फरिदवाद से हमारे सायोकी मुकेश राजपु जुड़ चुके हैं मुकेश हाजसे में कावडिये की मौत की खबर मिल रही हाई टेंशन दार की वज़ा से वो गाड़ी चपेट में आती है और इसमें कावडिया थे जुलस गया है अस्पिताल में भरती कराय गया है जानकारी ये मिल रही है आपके पास क्या इसका अपडेट है किस तरह का उनका इलाज चल रहा है तो यहाँ पर अपने सहयोगी को एक बार फिर से नए सिरे से जोडने की कोशिस करेंगे लेकिन जानकारी ये कि जुलसे कावडियों को उस्पिताल में भरती करा दिया गया है हाई टेंशन तार की चपेट में गाड़ी आई जिसके बचा से यहाँ पर कावडियों जो थे वो यहाँ पर जुलस गए है हादसे में एक कावडियों की मौत की जानकारी मिल रही है तो जुलसे कावडियों को उस्पिताल में भरती करा दिया क्या है है फरिदाबाद से आपको बड़ी और हैम जानकारी दे रहे हैं हाई टेंशन तार की चपेट में आने से लगातार आपको बता दे की कावडियां यहाँ पर जुलस गए और एक कावडियों की मौत की खबर भी सामने आ रही है कि बहते दुखद खबराम आपको दे रहे तो जुलसे गवडियों को इस्पिताल भी भरति करा दिया क्या है आप तो हमारे सहिओ की मुकेश ठीक्त्र जुट चुके है मुके इस घ्याकूर जानकारी मिल रही है जहां पर आज सुबह करीब पांस वजे कावडिये अपनी कावड को लेकर जो है वह रिद्वार के लिए रवाना हो रहे थे और तभी कही ना कई हाई पैंसन तारों की चपेट में आने से गाड़ी में करेंट जो है वो उतराया और उस समय उस गाड़ी के अंदर आज से द पहुंची पुलिस ने डाड़ बाड़ी को जो है वो कबजे में लेकर उस मोटम के लिए भिजवा दिया है तो वहीं फिलाज जो है वो तमाम जो जो से हुए जो कावडिये हैं उनका हिलाज जो है वो नीचे अस्पताल में करा जा रहा वहीं इस्ताने लोगों का सापर पर कहना है कि बिदली विभाक की एक बड़ी लापरवाई है और जिसके चलते कावडिये की मौत हुई है क्योंकि जो हाइटेंसन तार है वो कावडिये कावड लेने जाते हैं तो गाडियों में डीजे वगरा भी लगाते हैं पर इतनी उची गाड़ी नहीं थी जो की वो करें जो है वो कहिना कई करेंट आने से बड़ा हासा फरीदवाद में जो हुआ है जी खुस्वू मुकेश कितने कावडिये जुलस गये हैं क्या जानकारी मिल पा रही है तो वहीं अन्य जो कावडिये करें पांट से च्छे कावडिये बताए जा रहे हैं जो अभी जुलसे वो हाई टेंशन तार के चपेट में आके हाथ से में कावडियों की मौत की खबर मिल रही है जुछ से कावडियों को अस्पताल में इलाज जाए